हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। DSSSB ने अगस्त और सितंबर में होने वाले सभी एग्ज़ाम्स के लिए Admit Card रिलीज़ कर दिए हैं। जिन सभी साथियों के एग्ज़ाम अगस्त और सितंबर में हैं उन लोगों को तो कोई दिक्कत नहीं होगी, पर अभी जो परेशानी होगी इस वीडियो के तुरंत देखने के बाद उन लोगों को होगी जिनके एग्ज़ाम अभी शेड्यूल नहीं हुए हैं। तो वो लोग पूछेंगे कि उनका एलडीसी का, एमटीएस का, बाकी सभी एग्ज़ाम्स का Admit Card कैसे डाउनलोड होगा, हमारा डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। तो मैं अभी आपको बता दूं, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं एग्ज़ाम्स के Admit Card आउट हुए हैं जिनका एग्ज़ाम शेड्यूल हो चुका था अगस्त और सितंबर में। मैं आपको सीधा लेके चलता हूं कि किन किन एग्ज़ाम का है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो नोटिस आया था पच्चीस सात को, पच्चीस जुलाई को, कि बारह आठ से लेकर आप लोगों के एग्ज़ाम शेड्यूल हो चुके हैं। तो इन सभी एग्ज़ाम्स का आप लोगों का Admit Card आउट हो चुका है। Admit Card निकालने की पूरा प्रोसेस मैं आप लोगों को बताऊंगा, प्लीज़ ध्यान से सुनना वीडियो के एंड तक। यहाँ पे ये इस नोटिस को भी आप लोग ध्यान से देख लेना कौन कौन से एग्जाम के शेड्यूल यहाँ पे आए हैं। तो यहाँ पे ये पूरा लिंक आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रहा हूँ। अभी एलडीसी, एमटीएस और इन एग्जाम्स के अलावा किसी भी एग्जाम के Admit Card नहीं आए हैं। तो एलडीसी का भी नहीं आया, एमटीएस का भी नहीं आया। चलिए लिंक पे लेके चलता हूँ कहाँ से आप लोगों को Admit Card डाउनलोड होगा। तो आप अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे DSSSB की, तो ऊपर एक लिंक चलता हुआ, लेटेस्ट न्यूज़ में चलता हुआ लिंक दिखेगा कि Admit Card यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। तो ओके लिखोगे, तो यहाँ पे ओके पे क्लिक करोगे तो ये पेज खुल जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक भी मैं डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Telegram ग्रुप पर भी। यहाँ पे आप लोग Application number अपना डाउनलोड करोगे, Application number यहाँ पे लिखोगे और पासवर्ड। पहले आप लोग पासवर्ड अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे, D D slash M M slash four times Y, जैसा कि यहाँ पे आप लोगों को लिख रखा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ एक जुलाई दो हज़ार है तो आप ऐसे लिखोगे zero one slash zero one slash two thousand. उसके बाद अपना ये आपका पासवर्ड होगा, कैप्चा डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको पासवर्ड चेंज करना होगा, तो प्लीज़ पासवर्ड आप लोग खुद से चेंज करिएगा और उसको कहीं नोट डाउन करके रख लीजिएगा, सेव करके रख लीजिएगा, क्योंकि जब आपका आंसर की आएगी तो आप लोगों को डाउनलोड करने के लिए वही पासवर्ड चाहिए होगा जो आज आप Admit Card डाउनलोड करते हुए क्रिएट करोगे। यहाँ पे अगर किसी को Application number डाउनलोड करने में दिक्कत होती है तो मैं Application number के लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट थी जहाँ पे आपने फॉर्म फिल करा था D triple S B online dot N I C dot in, वहाँ पे आप लॉगिन करेंगे, वहाँ पे आप स्टेटस में जाएंगे, स्टेटस में जाने के बाद आपको Application number मिल जाएगा। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। फिर भी आप लोगों को अगर कोई दिक्कत रहती है एप्लीकेशन डाउनलोड करने में, Admit Card डाउनलोड करने में, तो प्लीज़ आप लोग Telegram ग्रुप के माध्यम से अपनी जो भी आ, बात है वो पहुंचा दीजिए, मैसेज करके पहुंचा दीजिए। आप लोगों की Admit Card डाउनलोड करने में हम पूरी मदद करेंगे। चलिए आप लोग सभी लोगों को जिनके भी एग्ज़ाम यहाँ पे आ चुके हैं, Admit Card आ चुके हैं, उन सभी को ऑल the very best. आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत बढ़िया हो, शानदार हो।